Hello friends, welcome to study 147। आज की वीडियो में हम Daily Current Affairs 2023 को कवर करेंगे, जिसमें 19 December 2023 से रिलेटेड जितने भी Current Affairs के क्वेश्चन हैं, साथ ही क्वेश्चन से रिलेटेड इंपॉर्टेंट की पॉइंट को भी हम कवर करेंगे। तो आज की हमारी Current Affairs की ये क्लास 5 होने वाली है। तो चलिए बिना किसी देरी के स्टार्ट करते हैं आज का हमारा इंपॉर्टेंट लेक्चर। तो सबसे पहला क्वेश्चन है, हाल ही में इंटरपोल ने मानव तस्करी के विरुद्ध कौन सा अभियान चलाया है? तो मानव तस्करी इसको रोकने के लिए इंटरपोल के द्वारा एक ऑपरेशन चलाया गया, जिसका नाम क्या है? ऑपरेशन स्टार्म मेकर सेकंड। ये ऑपरेशन चलाया गया अभी हाल ही में इंटरपोल के द्वारा। यहीं पे बात की जाए यदि इंटरपोल की, तो इसकी स्थापना 7 सितंबर 1923 को हुई थी और इसका मुख्यालय कहाँ पे स्थित है? लियोन, फ्रांस के अंदर। 7 सितंबर को इंटरपोल की स्थापना हुई थी, इसीलिए प्रतिवर्ष 7 सितंबर को अंतर्राष्ट्रीय पुलिस सहयोग दिवस मनाया जाता है। और ये पहली बार कब मनाया गया? सन 2023 के अंदर, यानी पहली बार अभी हाल ही में 2023 के अंदर 7 सितंबर को ये बनाया गया है। क्यों बनाया गया? क्योंकि इंटरपोल की 100वीं वर्षगांठ मनाई गई है अभी हाल ही में 2023 के अंदर, इसीलिए 7 सितंबर को अंतर्राष्ट्रीय पुलिस सहयोग दिवस मनाया गया। यहीं पे बात की जाए आर्टिकल 23, यह मानव तस्करी को प्रतिबंधित करता है। नेक्स्ट बात कर लेते हैं यहाँ पे कुछ प्रमुख ऑपरेशन की, जैसे ऑपरेशन करुणा, ये म्यांमार में जो मोचा चक्रवात आया था उसमें सहायता प्रदान करने के लिए चलाया गया। ऑपरेशन दोस्त, यह तुर्की और सीरिया के अंदर जो भूकंप आया था उसमें राहत प्रदान करने के लिए अपने देश भारत के द्वारा चलाया गया था। ऑपरेशन अजय की बात की जाए तो ये इजराइल के अंदर चलाया गया था, यानी इजराइल में फंसे हुए भारतीयों को वापस लाने के लिए। ऑपरेशन कावेरी ये सूडान के अंदर चलाया गया भारत सरकार के द्वारा। ऑपरेशन गंगा की बात की जाए तो यूक्रेन के अंदर अभी हाल ही में रूस और यूक्रेन का युद्ध हुआ था, उसमें यूक्रेन के अंदर फंसे हुए भारतीयों को वापस भारत के अंदर लाने के लिए ऑपरेशन गंगा चलाया गया। ऑपरेशन मेघदूत यह 1984 के अंदर चलाया गया था और इसी के तहत सियाचिन पर विजय प्राप्त किया था। ऑपरेशन पोलो 1948 के अंदर चलाया गया, जिसके तहत हैदराबाद का विलय किया गया था भारत में। ऑपरेशन जीरो ओवर की बात की जाए तो यह 1942 के अंदर चलाया गया था, भारत छोड़ो आंदोलन के समय। उस समय जो भी बड़े-बड़े नेता थे उनको गिरफ्तार किया गया था ब्रिटिश सरकार के द्वारा। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में इंदिरा गांधी शांति पुरस्कार 2023 इससे किसे सम्मानित किया गया? तो आपको जो फोटो में दिखाई दे रहे हैं इन दो व्यक्तियों को इससे सम्मानित किया गया है। इनका नाम क्या है? डेनियल बरेनबोइम और एक है अली अबू अवाद। इन दोनों को इससे सम्मान किया गया है, यानी कि ए और बी हो जाएगा इसका राइट आंसर। यहीं पे बात की जाए इंदिरा गांधी शांति पुरस्कार की, तो यह आईजी मेमोरियल ट्रस्ट के द्वारा इसको दिया जाता है। इसकी शुरुआत सन 1986 के अंदर हुई थी। 2023 के अंदर यह पुरस्कार डेनियल बरेनबोइम को दिया गया, जो कि अर्जेंटीना के हैं, और एक है अली अबू अवाद जो कि फिलिस्तीन के हैं। इन दो व्यक्तियों को यह अवार्ड दिया गया।
नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में बीसीसीआई के द्वारा सेवानिवृत्त की गई नंबर सेवन की जर्सी का संबंध किससे है? तो जो सात नंबर की जर्सी है यह संबंधित है एम एस धोनी से, यानी कि इसका राइट आंसर हो जाएगा महेंद्र सिंह धोनी। यहीं पे बात कर लेते हैं बीसीसीआई की, जिसकी स्थापना 1928 के अंदर की गई थी और इसका हेडक्वार्टर कहाँ पे स्थित है? वानखेड़े स्टेडियम मुंबई के अंदर। वर्तमान में इसके अध्यक्ष हैं रोजर बिन्नी। तो रोजर बिन्नी जो है ये वर्तमान में इसके अध्यक्ष है, जबकि सचिव की बात की जाए तो यह है जय शाह। जर्सी नंबर सेवन की बात की जाए तो इसका संबंध है महेंद्र सिंह धोनी से, जबकि जर्सी नंबर टेन की बात की जाए तो इसका संबंध है सचिन तेंदुलकर से। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में सार अमरतला तोगरिया महोत्सव का आयोजन कहाँ पे हुआ? तो सार अमरतला तोगरिया महोत्सव की बात की जाए तो इसका आयोजन अभी हाल ही में अरुणाचल प्रदेश के अंदर किया गया, यानी ऑप्शन नंबर सी हो जाएगा इसका राइट आंसर। बोलुम बोलमू गांव कामेंग जिला जो कि कहाँ पे स्थित है? अरुणाचल प्रदेश के अंदर। यहाँ पे सार अमरतला तोगरिया महोत्सव की शुरुआत हुई थी और इसकी शुरुआत मुख्यमंत्री पेमा खांडू के द्वारा की गई। यहीं पे हम कुछ प्रमुख पर्व और प्रमुख त्योहारों को कवर करेंगे, जैसे नुआखाई महोत्सव हो गया, रज महोत्सव और एक है जगन्नाथपुरी रथ यात्रा। ये तीनों के तीनों उड़ीसा राज्य के अंदर आयोजित की जाती है। हेमिस त्योहार लद्दाख के अंदर मनाया जाता है, सिग्मा महोत्सव गोवा के अंदर मनाया जाता है, लोसांग त्योहार सिक्किम में, फुलदे महोत्सव या फिर एक है हरेला पर्व, ये कहाँ पे मनाया जाता है? उत्तराखंड के अंदर। नेक्स्ट है चापचार कूट महोत्सव जो कि मिजोरम के अंदर मनाया जाता है, हॉर्नबिल महोत्सव एक है मोहात्सु महोत्सव, ये दोनों के दोनों कहाँ पे? नागालैंड के अंदर इनका आयोजन किया जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में मिस इंडिया यूएस 2023 का खिताब किसने जीता है? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा रिजुल मैनी ने। जो आपको फोटो में दिखाई दे रही है यही है रिजुल मैनी, जिनको अभी हाल ही में मिस इंडिया यूएस 2023 का खिताब जीता है। यहीं पे बात कर लेते हैं मिस यूनिवर्स की। तो मिस यूनिवर्स का खिताब 2021 के अंदर भारत की थी हरनाज संधू, इन्होंने जीता था। 2022 के अंदर यूएस की थी आर बोनी ग्रेबियल, इन्होंने मिस यूनिवर्स का खिताब जीता था। और 2023 के अंदर निकारागुआ, जो कि निकारागुआ की रहने वाली थी, जिनका नाम क्या था? सेनिसी प्लासियोस, तो इन्होंने ये अवार्ड जीता था। यहीं पे बात की जाए मिस वर्ल्ड की, तो मिस वर्ल्ड का 2023 के अंदर खिताब किसने जीता है? कैरोलिना बिलावस्का ने, जो कि कहाँ की निवासी है? ये भारत की रहने वाली है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में विजय दिवस 2023 कब मनाया गया?
तो ये प्रतिवर्ष मनाया जाता है 16 दिसंबर के दिन। 1971 के अंदर जो युद्ध हुआ था उनमें अपने शौर्य और बलिदान की खातिर विजय दिवस मनाया जाता है 16 दिसंबर को। यहीं पे बात की जाए 16 दिसंबर को विजय दिवस मनाया जाता है। क्यों मनाया जाता है? क्योंकि 16 दिसंबर सन 1971 के युद्ध में भारत ने पाकिस्तान के ऊपर जीत हासिल की थी, इसीलिए विजय दिवस मनाया जाता है प्रतिवर्ष 16 दिसंबर के दिन। यह युद्ध 13 दिन तक चला था और इसी युद्ध के बाद में नए देश बांग्लादेश का निर्माण हुआ था। यहीं पे कुछ इंपॉर्टेंट युद्धों को कवर करेंगे, जैसे भारत और चीन सीमा युद्ध, ये कब हुआ था? उन्नीस सौ बासठ के अंदर। भारत पाकिस्तान का युद्ध 1965 के अंदर हुआ था। भारत पाकिस्तान युद्ध सेकंड, यह 1971 के अंदर हुआ था। कारगिल युद्ध की बात की जाए तो यह 1999 के अंदर हुआ था। और ऑपरेशन पोलो ये कब चलाया गया? 1948 के अंदर। नेक्स्ट है आज का हमारा लास्ट क्वेश्चन, हाल ही में दुनिया के सबसे बड़े कार्यालय जो कि कौन सा है? डायमंड बोर्स, इसका उद्घाटन कहाँ पे हुआ? तो डायमंड बोर्स इसका उद्घाटन हुआ है सूरत के अंदर। सूरत जो कि कहाँ पे स्थित है? ये गुजरात के अंदर स्थित है। अभी हाल ही में जो प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी है, इन्होंने दुनिया के सबसे बड़े कार्यालय भवन जिसका नाम क्या है? सूरत डायमंड बोर्ड, इसका उद्घाटन किया है। इसी के साथ साथ अमेरिका के रक्षा मंत्रालय जो पेंटागन है, इसको पीछे छोड़कर भारत में अब दुनिया का सबसे बड़ा कार्यालय भवन शुरू हो गया है। 80 वर्षों तक पेंटागन यह दुनिया की सबसे बड़ी कार्यालय इमारत थी, लेकिन यह उपाधि अब गुजरात के सूरत में निर्मित इमारत ने ले ली है। सूरत को विश्व की रत्न राजधानी के रूप से भी जाना जाता है। इंपॉर्टेंट क्वेश्चन हो जाएगा कि विश्व की रत्न राजधानी के रूप में किसको जाना जाता है? यह सूरत को जाना जाता है। सूरत डायमंड बोर्स में पैंसठ हजार से भी अधिक हीरा पेशेवर यह एक साथ काम कर चुकेंगे। और भारतीय आर्किटेक्ट कंपनी है जिनका नाम क्या है? मार्फोजेनेसिस, इन्होंने इस इमारत का डिजाइन तैयार किया है। नेक्स्ट यहीं पे कुछ इंपॉर्टेंट जीके को कवर करेंगे, जैसे मोफिन उत्सव अरुणाचल प्रदेश में मनाया गया, अंबुवाची उत्सव असम में, हार्नबिल नागालैंड में, राजापर्वा ओडिशा में, थाईपुसम महोत्सव तमिलनाडु में और बथुकम्बा त्योहार ये तेलंगाना के अंदर मनाया जाता है। बाजरे का उत्कृष्टता केंद्र यह हैदराबाद के अंदर स्थित है। बुकर पुरस्कार 2023 ये दिया गया है प्रोफेटे सांग को। नेक्स्ट है गांधी शांति पुरस्कार 2021 यह गीता प्रेस को दिया गया गोरखपुर में और इसकी शुरुआत कब हुई थी? उन्नीस सौ पचानवे के अंदर। प्राणवायु देवता पेंशन योजना हरियाणा ने शुरू की है। पहला पृथ्वी सम्मेलन उन्नीस सौ बानवे रियो के अंदर हुआ था। तैतीसवें नंबर का व्यास सम्मान यह पुष्पा भारती को मिला था। नेक्स्ट है नए संसद भवन में स्थापित जो संगोल है इस पर नंदी की प्रतिमा स्थित है।
भारत का पहला सौर ऊर्जा गांव की बात की जाए तो यह है मोडेरा गांव जो कि गुजरात के अंदर स्थित है। इडुक्की बांध यह पेरियार नदी के ऊपर स्थित है केरल के अंदर। नेक्स्ट है बर्ड फ्लू। बर्ड फ्लू के बारे में आपको ध्यान देना है, यह है एच फाइव एन वन, जबकि एक है स्वाइन फ्लू जो कि है एच वन एन वन। दोनों में कंफ्यूज मत होना, बर्ड फ्लू तो एच फाइव एन वन जबकि स्वाइन फ्लू हो जाएगा एच वन एन वन। तो ये था आज का हमारे Current Affairs का वीडियो। अगर आपको हमारा ये वीडियो पसंद आया हो तो वीडियो को लाइक कीजिए, साथ ही हमारे YouTube channel को Subscribe करना ना भूलिएगा। साथ ही वीडियो के अंत तक बने रहने के लिए आपका दिल से धन्यवाद। जल्द ही मिलेंगे आपसे नेक्स्ट वीडियो के अंदर, तब तक के लिए बाय बाय, टेक केयर।